तो दोस्तों, भारत के लिए है एक बहुत बड़ा खबर और ये खबर है आर्म फोर्सेस के मॉडर्नाइजेशन को लेके। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि Prime Minister Narendra Modi के द्वारा कल के दिन मतलब 19 नवंबर के दिन आर्म फोर्सेस को कई सारे हथियार सौंपा जाएगा, जिनमें electronic warfare सूट से शुरू करके अनमैन एरियल व्हीकल और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से निर्माण किया हुआ light combat helicopter तक शामिल है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे Prime Minister Narendra Modi की तरफ से भारत के सैनिक बेड़े को सौंपे जाने वाले हथियारों के बारे में और इन सभी हथियारों के बारे में मैं आप लोगों को वीडियो में डिटेल में बताऊंगा। तो जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, इंडिया टुडे के रिपोर्ट में खुलासा किया गया है कि Prime Minister Narendra Modi के द्वारा इंडिजिनियसली डेवलप किया हुआ रिसोर्सेस को मिलिट्री के हवाले किया जाएगा और ये असल में आर्म फोर्सेस के द्वारा आयोजित किया हुआ एक सेरेमनी में होगा जो झांसी में नवंबर 19 मतलब कल के दिन आयोजित है। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि इस समारोह में Prime Minister Narendra Modi के द्वारा Indian Air Force को अपना पहला light combat helicopter सौंपा जाएगा, जो कि 16,000 फीट के ऊंचाई तक पेलोड को लेकर उड़ान भर सकता है, जबकि इंडियन आर्मी के हवाले इंडिजिनियसली डिजाइन और डेवलप किया हुआ ड्रोन सौंपा जाएगा और Navy के लिए बनाया हुआ advanced electronic warfare suit को भी इंडियन Navy के वॉरशिप में इस्तेमाल करने के लिए Prime Minister Narendra Modi के द्वारा इंडियन Navy को सौंपा जाएगा। असल में Prime Minister Narendra Modi की तरफ से उस दिन और भी कई सारे प्रोजेक्ट को इनोग्रेट किया जाएगा, जिनमें एक ऐसे फैसिलिटीज को भी Prime Minister Narendra Modi के द्वारा इनोग्रेट किया जाएगा जो कि 400 करोड़ रुपए से बन रहा है और इसमें इंडिया के गाइडेड मिसाइलों के propulsion सिस्टमों के ऊपर काम किया जाएगा और propulsion सिस्टमों को मैन्युफैक्चर किया जाएगा। इसके अलावा Prime Minister Narendra Modi के द्वारा National Programme for Simulator Training for the NCC नामक एक प्रोजेक्ट को भी लॉन्च किया जाएगा। दोस्तों, ये जो NCC के लिए simulator facility को लॉन्च किया जाएगा, यहाँ पे NCC के Army wing के कैडेट्स के लिए Rifle Training, जबकि Navy wing के कैडेट्स के लिए rowing और Air Force विंग के कैडेट्स के लिए लाइट एयरक्राफ्ट के ट्रेनिंग सिमुलेटेड हो सकेगा। दोस्तों, फिलहाल अगर NCC विंग को देखा जाए तो NCC के Army wing के पास एक simulator है जो अब बढ़ के 98 हो जाएगा, जबकि NCC के Air Force विंग के पास करीबन 6 simulator है जो अब बढ़ के 44 हो जाएगा और Navy wing के पास 10 simulator है जिसमें और 10 के बढ़ोतरी होगा। इवन दोस्तों, जानकारी ये भी दिया जा रहा है कि Prime Minister Narendra Modi के द्वारा जो National Programme for Simulator Training for the NCC बोल के प्रोजेक्ट को लॉन्च किया जाएगा, इसका अंतर्गत आने वाले लगभग 50% सिमुलेटरों को स्थापित किया जा चुका है। इसके अलावा Prime Minister Narendra Modi के द्वारा एक बॉर्डर एंड कोस्टल स्कीम को भी आगे बढ़ाया जाना है, जिसके लिए प्रेजेंटली 1283 स्कूल और कॉलेजेस को आइडेंटिफाइड किया गया है जो कि बॉर्डर और कोस्टल एरिया के नजदीक है। इनमें करीबन 896 ऐसे स्कूल्स और कॉलेजेस है जो कि बॉर्डर के नजदीक है, जबकि 255 कोस्टल एरिया के नजदीक है। 132 ऐसे भी स्कूल और कॉलेजेस है जो कि Air Force स्टेशन के नजदीक है। दोस्तों, ये तो था सारे के सारे वो स्कीम और प्रोजेक्ट जिसको 19 तारीख के दिन Prime Minister Narendra Modi के द्वारा हरी झंडी दिखाया जाएगा। लेकिन इन सभी चीजों में सबसे महत्वपूर्ण है light combat helicopter. दोस्तों, ये इंडिया के द्वारा बनाया हुआ पहला ट्रू कॉम्बैट हेलीकॉप्टर है जिसे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से डिजाइन और डेवलप किया गया है। ये एक ऐसा इंडिजीनियस हेलीकॉप्टर है जो वजन में हल्का भी है और भारत के ऊंचाई वाले क्षेत्र में भी हथियारों को लेकर उड़ान भर सकता है। दोस्तों, ये दुनिया का एकमात्र ऐसा हेलीकॉप्टर है जो हथियारों के पेलोड के साथ साढ़े छह हजार मीटर के ऊंचाई तक भी जाने में सक्षम है। इवन दुनिया के सबसे ऊंचाई में स्थित हेलीपैड मतलब सियाचिन ग्लेशियर के ऊपर भी इस हेलीकॉप्टर को पेलोड के साथ टेस्ट किया जा चुका है। दोस्तों, रिपोर्ट में यह भी बताया जा रहा है कि डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल, जो कि डिफेंस मिनिस्टर के नेतृत्व के अंदर आता है, उसके द्वारा आर्म फोर्सेस के लिए करीबन 40 light combat helicopter को मैन्युफैक्चर करने का एक ऑर्डर दिया गया है। यह ऑर्डर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को मिला है, जबकि कुछ दिन पहले यह भी खबर आया था कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को ऑर्डर मिलने से पहले ही हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा हेलीकॉप्टरों के निर्माण के ऊपर काम शुरू कर दिया गया था। संभावित उन्हीं हेलीकॉप्टरों में से कुछ हेलीकॉप्टर अब इंडियन एयरफोर्स के हवाले Prime Minister Narendra Modi के द्वारा किया जाएगा। जबकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो light combat helicopter Indian arm forces के लिए इसीलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि ये हाई ऑल्टीट्यूड वॉरफेयर को काफी बेहतरीन तरीके से लड़ने में सक्षम है और भविष्य में भारत के हाई ऑल्टीट्यूड में लड़े जाने वाले लड़ाई के रूप भी बदलने में सक्षम है। दोस्तों, लद्दाख में चाइना के साथ टेंशन को देखते हुए पिछले साल ही इंडियन एयरफोर्स को दो light combat helicopter सौंपा गया था, जो बेसिकली टेस्ट के लिए डिजाइन किया गया था और अब ये इंडियन एयरफोर्स के द्वारा ऑपरेट किया जा रहा है। दोस्तों, ये light combat helicopter इवन उन 200 आइटमों के अंदर आता है जिसे डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा बैन किया गया है ताकि इंडिजनाइजेशन को महत्व दिया जा सके। दोस्तों, light combat helicopter को अगर देखा जाए तो ये इंडिया का पहला मल्टी रोल अटैक हेलीकॉप्टर है और दोस्तों ये दुनिया का सबसे हाई ऑल्टीट्यूड में जाने वाले अटैक हेलीकॉप्टर भी है। दोस्तों, light combat helicopter जैसे हेलीकॉप्टरों का आवश्यकता इंडिया को तब महसूस हुआ था जब इंडिया को कारगिल के लड़ाई लड़ना पड़ा। इस दरमियान पहाड़ी के ऊंचाई में दुश्मन अपने आप को ऐसे छुपा के रखा था कि उस ठिकानों को ध्वस्त करने के लिए हथियारों से लैस हेलीकॉप्टर का आवश्यकता था। इवन एक ऐसे हेलीकॉप्टर के भी आवश्यकता था जो इतने ऊंचाई में जाके ऑपरेशनों को अंजाम दे सके। उस दरमियान इंडियन एयरफोर्स और इंडियन आर्मी को एम आई सेवनटीन हेलीकॉप्टर में कुछ हथियारों को लगा के जहां पे मदद किया गया तो वहीं पे उसके बाद से ही light combat helicopter के ऊपर काम शुरू किया गया। दोस्तों, light combat helicopter को लेकर इंडिया को पहला सक्सेस 29 मार्च 2010 के दिन मिला। इस दिन light combat helicopter के फर्स्ट फ्लाइट हुआ था, जबकि साल 2021 में इन हेलीकॉप्टरों को बेड़े में इंट्रोड्यूस किया गया। फिलहाल इन्हें लिमिटेड सीरीज प्रोडक्शन में ही तैयार किया गया है और अब तक के रिपोर्ट के मुताबिक ऐसे टोटल 8 हेलीकॉप्टरों का निर्माण किया गया है, जिनमें 4 टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन है और 4 लिमिटेड सीरीज प्रोडक्शन है। दोस्तों, रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि इंडियन आर्मी को करीबन ऐसा 114 हेलीकॉप्टर प्रोवाइड किया जाएगा, जबकि इंडियन एयरफोर्स करीबन ऐसा 65 हेलीकॉप्टर अपने बेड़े में इस्तेमाल करेगा। जबकि इसके अलावा इन हेलीकॉप्टरों को एक्सपोर्ट करने का भी एक इरादा है और भारत इसे एक्सपोर्ट मार्केट में भी उतारना चाहता है। जबकि भविष्य में ये जो ऑर्डर है इसका संख्या और भी बढ़ सकता है और सब कुछ डिपेंड करता है आवश्यकता और इसके परफॉर्मेंस के ऊपर। दोस्तों, परफॉर्मेंस का बात अगर हो ही रहा है तो चलिए एक बार इन हेलीकॉप्टरों के परफॉर्मेंस को जान लेते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक ये जो light combat helicopter है इसे ऑपरेट करने के लिए दो क्रू मेंबर का आवश्यकता होता है, जिनमें एक पायलट और एक वेपन सिस्टम ऑपरेटर होंगे। और ये जो हेलीकॉप्टर है इसका लंबाई करीबन 15.8 मीटर मतलब 51 फीट 10 इंच है, जबकि इसका विंग स्पैन 4.6 मीटर मतलब 15 फीट 1 इंच है।
इसका हाइट करीबन 4.7 मीटर मतलब 15 फीट 5 इंच है और इसके मैक्सिमम टेक ऑफ वेट करीबन 5800 किलोग्राम के आसपास है। हेलीकॉप्टर के पेलोड क्षमता 1500 पाउंड या फिर 700 किलोग्राम के आसपास है, जो कि टोटली हथियार होता है। इसके अलावा ये जो हेलीकॉप्टर है, इसमें दो इंजन का इस्तेमाल किया गया है और ये दो इंजन एच एल टर्बोमैक का शक्ति वन एच वन टर्बोशाफ्ट इंजन है, जिनमें से हर एक इंजन का क्षमता 1032 किलोवाट या फिर कहे तो एक हॉर्स पावर के आसपास है। दोस्तों, ये जो हेलीकॉप्टर है, इसके मेन रोटेटर का डायमीटर करीबन 13.2 मीटर मतलब 43 फीट 4 इंच के आसपास है। हेलीकॉप्टर के अगर परफॉर्मेंस को देखा जाए तो इसके मैक्सिमम रफ्तार 268 किलोमीटर पर आवर है, जबकि इसके नेवर एक्सीडेड स्पीड करीब करीब 330 किलोमीटर पर आवर है। हेलीकॉप्टर का रेंज 550 किलोमीटर है और इसका एंड्योरेंस तीन घंटा 10 मिनट है। हेलीकॉप्टर के सर्विस सीलिंग 6500 मीटर या फिर कहे तो 21,300 फीट के आसपास है और इसका रेट ऑफ़ क्लाइंब करीबन 12 मीटर पर सेकंड या फिर कहे तो 2400 फीट पर मिनट है। दोस्तों, हथियारों को अगर देखा जाए तो हेलीकॉप्टर में प्राइमरी हथियार के रूप में एक 20 मिलीमीटर के मेन गन का इस्तेमाल किया गया है और ये दोस्तों एम सिक्स टू वन कैनन है, जो कि नेक्स्टर के बनाए हुए टी एच एल ट्वेंटी टॉरेट में इस्तेमाल होता है। इसके अलावा हेलीकॉप्टर में अन्य हथियारों को लगाने के लिए चार हार्ड पॉइंट का इस्तेमाल किया गया है, जिसमें लेजर गाइडेड रॉकेट, मिस्ट्रल जैसे एयर टू एयर मिसाइल और ध्रुवस्त्र जैसे एंटी टैंक गाइडेड मिसाइलों का इस्तेमाल किया जा सकता है। जबकि इसके अलावा इन हेलीकॉप्टरों के द्वारा क्लस्टर एमुनिशन, अनगाइडेड बॉम्ब और ग्रेनेड लॉन्चरों को भी कैरी किया जा सकता है। दोस्तों, एवियोनिक्स के रूप में इसमें एलविड के निर्मित कॉम्पास नामक ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक सूट, जबकि इसके अलावा missile approach warning system, Saab group की तरफ़ से निर्माण किया हुआ रेडार और लेजर वार्निंग सिस्टम और डिफेंसिव रोल में इसमें चैफ और फ्लेयर सिस्टमों को भी इस्तेमाल किया गया है। पर दोस्तों, इन सभी बातों से भी महत्वपूर्ण बात है हेलीकॉप्टरों के डिज़ाइन। दोस्तों, हेलीकॉप्टरों को हल्का रखने के लिए इसमें कॉम्पोजिट मटेरियल का इस्तेमाल किया गया है और इसके मटेरियल ऐसा है कि ये रडार से निकलने वाले सिग्नेचर्स को भी एब्जॉर्ब कर सकता है। हेलीकॉप्टर का डिज़ाइन भी काफ़ी हद तक स्टेल्थ है और हेलीकॉप्टर के नॉइस को कंट्रोल करने के लिए हेलीकॉप्टर के जो इंजन के एग्जॉस्ट है इसे भी ऊपर की तरफ़ रखा गया है। एक तरीके से आप इन हेलीकॉप्टरों को एक स्टेल्थ हेलीकॉप्टर के रूप में भी देख सकते हैं, जबकि रिपोर्ट में यह भी बताया जा रहा है कि हेलीकॉप्टरों में स्टेल्थ कोटिंग भी लगाया गया है ताकि इसे रडार में कम से कम विजिबल रखा जा सके। दोस्तों, कुल मिला के ये जो हेलीकॉप्टर है ये एक आधुनिक और ताकतवर हेलीकॉप्टर होने के साथ साथ वज़न में हल्का और हाई ऑल्टीट्यूड जाने में सक्षम एक ऐसा हेलीकॉप्टर है जो खाली भारत की आवश्यकताओं को पूरा नहीं करेगा, बल्कि एक्सपोर्ट मार्केट में उतर के भी कई सारे देशों की आवश्यकताओं को पूरा करने में अपना भूमिका निभाएगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।